वीडियो में मैं आपके लिए बताने वाला हूँ GST में ऐसी कौन सी चीज़ हैं जो सस्ती हो जाएंगी और कौन सी ऐसी चीज़ हैं जो महंगी हो जाएंगी एक जुलाई से देश भर में GST मतलब की Goods and Service Tax लागू होने वाला है GST बिल लागू होने के बाद कई ऐसे सामाने ज कम से कम 18 टेक्स लगते थे लेकिन अब GST लागू होने के बाद सिर्फ एक ही टेक्स लगेगा इसे बेचने वाला ख़िदने वाला GST के दायरे में होगा और जितने भी टेक्स है Sell Tax, Service Tax वो सारे टेक्स जो खतम हो जाएंगे और 1 जुलाई 27 से सिर्फ और सिर्फ एक ही टेक्स लागू हो जाएगा तो फ्रेंस मैं आपको वो चीज़ें बताऊं जो GST से मुक्ते रखी गई हैं और सस्ती होने वाली हैं ये चीज़े हमारी रोज मर्वा की चीज़े हैं इन जूर का गोड नमक बच्चों की किताब कॉपी ये सब चीज़े काफी सस्ती हो जाएंगी इन पर कोफी टेक्स नहीं लगेगा ऐसे ही आपके कुछ चीज़े हैं उनके बारे मैं मैं आपके लिए बताऊं जैसे की चाय पत्ती चीनी कॉफी के बोने दाने रिफाइंड लगता था वो टेक्स खतम हो जाएगा और सिर्फ 5% टेक्स लगेगा और ऐसे ही स्वास्ति सेवाएं दवाएं जो है वो महंगी हो जाएंगी तो फ्रेंस मैं आपके लिए बताता हूं जी एश्टी को तीन हिस्तों में रखा गया है 12% टेक्स 18% टेक्स और 28% टेक्स तो मैं गी है फ्रूड है बादाम है छत्री मोबाइल अचार मुरब्बा चड़नी इन पर 12% टेक्स लगेगा और जिन चीजों पर 18% टेक्स लग रहा है यह वो चीज़े हैं जिन पर पहले कम से कम 32% टेक्स लगता था यह चीज़े हैं कुछ electronic चीज़े हैं जैसे computer printer और बाकी जितने भी थे आईश क्रीम और बाकी जो सबसे आज टेक्स रखा गया है वो 28% टेक्स यह चीज़े हैं कार है बाइक है पान मसाला बीडी सेग्रेट प्रिंट मेक अप यह चीज़ें 18% टेक्स के दायरे में अब आएंगी तो फ्रेंस काफी ऐसी चीज़े हैं जो सस्ती होन कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं और अगर आपना इवितरमा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो रड़ बटन को दबाएं और माई चैनल को सब्सक्राइब करें